बॉलीवुड एक्टर महिमा सिंह का एक्टिंग में आना सिर्फ एक संयोग था, क्योंकि उन्होंने कभी ये नहीं सोचा था कि वो फिल्म में काम करेंगे और एक अभिनेता के रूप में कभी अपने करियर बनाएंगे। मीडिया रिपोर्ट की माने तो उनका परिवार चाहता था कि मामिक सेना में एक जवान के रूप में काम करे, लेकिन किस्मत ने उनको एक्टर लिखा था। दरअसल मामिक के लाख कोशिशों के बाद भी वो और आर्मी ज्वाइन नहीं कर पाए और फिर उनके कुछ दोस्तों ने उन्हें बताया कि उन्हें मॉडलिंग की ओर अपना रुख करना चाहिए, क्योंकि उनकी हाइट छह फुट थी और लंबाई चौड़ाई और स्मार्ट हैंडसम भी दिखते थे। मीडिया रिपोर्ट की माने तो उन्होंने अपने दोस्तों की बातों को सीरियसली लेते हुए मॉडलिंग में अपना करियर बनाने निकल पड़े। मॉडलिंग में मामी को सफलताएं भी हाथ लगी और देखते ही देखते वो विज्ञापनों में छा गए। फिर मामी की किस्मत तब चमक पड़ी जब उन्हें उन्नीस सौ बानवे में बन रही एक फिल्म जो जीता वही सिकंदर में उन्हें आमिर खान के साथ काम करने का मौका मिला। इस फिल्म में वो आमिर के बड़े भाई का किरदार निभाते हुए नजर आए थे, लेकिन ये रोल भी उन्हें किस्मत से ही मिली थी। कुछ मीडिया रिपोर्ट में बताया गया कि फिल्म जो जीता वही सिकंदर में जिस रोल में मामी को चुना गया था, पहले ये किरदार मिलिंद सोमन निभाने वाले थे, लेकिन किसी वजह से उन्होंने ये फिल्म छोड़ दी और इसका फायदा मामिक को मिल गया। खैर, मामिक की पहली फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट साबित हुई। इस फिल्म से वो काफी मशहूर हो गए, लेकिन ये पॉपुलैरिटी उनके करियर में एक अभिशाप बन गई। दरअसल पहली फिल्म हिट होने के बाद मामिक के पास कई बड़ी फिल्मों के ऑफर आने लगे, लेकिन उस दौरान उनकी एक बड़ी गलती ने उनका करियर शुरू होने से पहले ही बर्बाद कर दिया था। कहते हैं जब उनके पास फिल्मों के ऑफर आने लगे थे तो स्टारडम में चूर मामिक सारी फिल्मों के ऑफर ठुकराते चले गए, क्योंकि उन्हें लीड रोल प्ले करना था और धीरे धीरे उनके पास फिल्मों के ऑफर आने बंद हो गए। जब फिल्में ऑफर आने बंद हो गए तो उन्होंने अपना रुख टीवी की ओर कर लिया। हालांकि टीवी का करियर उनका काफी हद तक सफल रहा और देखते ही देखते वो छोटे पर्दे पर छा गए। लेकिन उन्नीस सौ सत्तावन में उन्होंने फिर से बॉलीवुड में वापसी की सोची और दो से तीन फिल्मों में साइड रोल में नजर आए, लेकिन उनकी ये सारी ही फिल्में फ्लॉप हो गई। उसके साल दो हज़ार में उन्होंने क्या कहना में काम किया। फिल्म क्या कहना को बॉक्स ऑफिस पर छा गई, लेकिन मामिक नहीं छाए। फिलहाल मामिक फिल्मों और वेब सीरीज में छोटे रोल में आज भी नजर आते हैं, लेकिन उनका बॉलीवुड करियर सफल साबित नहीं हो पाया। हालांकि टीवी की दुनिया में उन्होंने अच्छा काम किया और इस वजह से छोटे पर्दे पर उनका अच्छा नाम है।